नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको एकुप्रेशर और एकुपंक्चर में जो एकुपाइंट होते हैं उनकी परिभाशा साइंटिफिक एविडेंस की बैक्गराउंड मैं बताऊंगा तो एकुपाइंट क्या है एकुपाइंट कुए की तरह होता है जो भूमीगत जल माग से पानी को पृत्वी की सताय से जोड़ता है कुए बिजली का बेतर संचालन करते हैं क्योंकि पानी बिजली का बेतर संचालन करती है कुए ऐसे संधान है जहां समगरी इसानी से जमीन में ग्राउंड में समा सकती है कुवों में पानी का ताबमान सीधे नीचे या भूमी का जल माग से जुड़े दूर के स्थानों से जमीन के ताबमान को दर्शाता है तो कहने का ताथ प्रेया है कि जो हमारे शरीर में अनरजी फ्लो करती है उर्जा फ्लो करती है वो meridians के through flow करती है और उस meridian पे कहीं कहीं जगा पे eco point होते हैं जिनको हम कुए के साथ reciprocate कर रहे हैं परिकल्पना ये की जाती है कि मद्याहन रिखा में पानी वास्ता में स्थिर जल सुओं में बना रहता है और भुमी गजल माग meridian की तरह होती है जैसे मिट्टी के कड़ों के बीच पानी बैता है क्योंकि क्यों हुआ ही मानव श्रीर के अंदर स्पाने स्योजी उतकों की कोशिकाओं के बीच बैती है टिश्यूज में बैती है फ्लो करती है eco point का अनुमानित अकार अब सवाल उठता है कि eco point देखा जा सकता है 350 माइक्रॉन और मनुष्य में 450 माइक्रॉन है एलेक्ट्रोन माइक्रोस्कोप की हेल्प से देखा जा सकता है eco point के आई 3 के माद्यम से रेडियो आइसोटोप का अवशोशन गैर eco points की तुलना में बेतर था जो उच्छ शिखर गती वी दी और अधिक अवशोशन दर से पर्मानिद था मानव शिरीर पर 73 eco point पर चुम्ब की अनुवाद अमेजिंगी तकनीक से सिटी स्कैन और एक हाई स्कोप वीडियो माइक्रोस्कोप सिस्टम के साथ ये पाया गया कि एक eco point एक जटिल पर ना ली है complex है जिसमें मुखे रूप में सजोजी उतक होते हैं जो रक्त कोशिकाओं के साथ जुड़े होते हैं तंतिरकाएं, लसीकाव, वहीकाएं आदी तत्व जैसे केलशियम, फासफोरस, पोटाशियम, आइरन, जस्ता, जिंक, मेगनीज आदी एकोपाइंट के अंदरूप स्थानों में गैरी सजोजी उतक्र सरचनाव में केंद्रित पाये जाते हैं मनुष्य में क्यववाई को प्रेडित करने के लिए एकोपाइंट बी एल 23, 24, 25 पर एकोपंक्चर सुई गुमा कर ये पाया गया कि पारदर्शी स्मगरी सुई से जुड़ी हुए है एलेक्ट्रोनिक माइक्रोस्कोब इश्रेशन से पता चला कि पारदर्शी स्मगरी कॉलेजन फाइबर, लोचदार फाइबर, फाइब्रो ब्लास्ट, वसा और मस्तूल कोशिकाओं से बनी थी शायद ही कभी तंतिर का फाइबर जैसी सरचनाएं देखी गई फिर भी कैल्सी टोनिन जीन से स्वंदित, पैप्टाइड पॉजिटिव तंत्रिक तंतूं को एकुपॉइंट B.L.24 स्वंदत प्रावणी में परदशीक किया जा सकता है तो दोस्तो इसको मैं थोड़ा सा हिंदी में कनवर्ट करता हूँ तो अधी पॉजिट पॉजब दोस प्रावणी में परदशीक किया जा सकता है rarely were nerve fiber like structure observed nevertheless calcitonin gene related peptide positive nerve fibers could be demonstrated in the ECU point BL24 associated fascia तो दोस्तों बहुत सारे बच्चे बहुत सारे इंसिचूशन से MD करते हैं और कुछ बच्चे Master Diploma Certification करते हैं और कुछ बच्चे Master Diploma Certification जिसको वो कहते हैं MD AMT यानि कि Master Diploma Ecopression and Magnetotherapy करते हैं तो उनको यह जुरूर पता होना चाहिए कि दरसल ECU point है क्या क्योंकि ECU point अगर हमें नहीं पता तो naturally हम कितने भी परिपक क्यों नहीं हो जाएं हमें उसका basic principle नहीं पता लगता तो फिर दुबारा अगर कोई पूछे water ECU points ECU points are like wells that connect water from underground waterways to earth surface the well conduct electricity better because water conduct electricity better wells are places where material can sink into ground easily the temperature of water in the well reflects the temperature of the ground directly below or from distance places connected by underground waterways तो इसकी थर्मल स्कैनिंग भी की गई तो थर्मल स्कैनिंग में जो डिजीज पोर्षन थे उनके color अलग लग आए वो लग लग ग्रीन और ब्ल्यू विद ब्लैक रिप्रेजेंटिंग दी कॉल डेस्ट तेंपरेचर तो यह इंटरप्रेटेशन होई इस प्रेचर में भी दूट लोकल और डिस्टेंग अफेक्ट लोकल सोर्स वुड इंडिकेट सम्थिंग अफ्लिक्टिंग आई जो पॉइंट है जो इंडिकेट प्रॉब्लम इंडिस्टेंट और गंस दूर जो अंग है उनमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है थ्रू दा ट्रांस्बिशन ऑफ इंफारेड थ्रू मेरीडियन्स तो दोस्तों कोर्स जो होता है एकुप्रेशर वो तो बंदा घर में भी सीख लेता है मगर एकुपंक्चर को सीखने के लिए एक करने के लिए बंदा बहुत ज्यादा एनाटमी निर कार होना चाहिए एकुप्रेशर सेफेस्ट टेकनीक है मगर वो सुपरफीशियल है एकुपंक्चर डीब जाती है और हील भी बैटर करती है मगर रिजल्ट्स इनके आने वाले टाइम में अलार्मिंग होंगे तो वेस्टरन साइंसिस से मिक्स करके जो डॉक्टर इनको लग हमें आए जिनको नीन नहीं आतीे पेयरलाइस्स पेशंट्स के लिए और जिनको पीड मेनसमेंट में तकलीफ है किसी को सरवािकल की प्रॉलम है किसी को लंबर की प्रॉलम है ऐसे अच्छह लगा तो लाइक करना सबस्क्राइब करना हौर शेयर करना हमारा चैनल नमस्कार दोस्तो आज मैं आपको एको प्रेशर और एको पंक्चर में जो एको